खबर नाइन न्यूज चैनल को सब्स्क्राइब करें और बैल आइकन दबा कर हमारी सभी न्यूज प्राप्ट करें नमिश्कार आप देख रहे खबर नाइन और मैं हूँ आपके साथ प्रिया शुक्रवार साम से जारी भारी बारिश के करें बर नगर शहर के कई मौले चल्मग्ड हो गए तो मुख्य मात के रास्ते भी पानी के करें बन दो गए वहीं कई गाउं भी चल्मग्ड हो गए हैं और कई इलाकों में लोगों को घरों में पानी गुच गया है आज सुबा करीब पांच बजे अंस्ट्रेवल की बस क्रमान MP09FA 57-03 आहमदाबाद से इंदोर जाते समय अचानक बढ़नगर के TVS शोरूम के पास पूलिया से निकलते समय साइलेंसर में पानी गुचने से रोग गई थी जिसकी जानकरी मिलने पर थाना प्रबारी पढ़नगर दिनरेश प्रजापती अवं तैसिलदार पढ़नगर सुरेश नागर द्वारा अपनी टीम के साथ पहुंच का सुबा पांच बजे बस की सवारियों को सुरक्षित बाहर निकाला तता बस को बाद में जैसीवी के मांध्यम से खीच कर बाहर निकल वाया गया वहीं रादबर से हो रही लगतार बारिश के चलते प्रशासनिक अमले द्वारा सभी जगा पर अपने पैंट निदारित किये गए थे बस जब पूलिया के उपर से निकले हुए पानी में फसी तो सभी यात्री काफी विचलित एवं परिशान हो गये थे किन्तो प्रशासनिक टीम द्वारा समय पर पहुँच कर यात्रियों को सुरक्षित निकाल कर पहुँच आया चैतर में भारी बारिश के कारण ग्राम भाट पशलाना से खरसोत कला मार्ग बन हो गया तो ग्राम जलोत संजर से सुन्दराबाद मार्ग बारिश के चलते बन हो गया है पानी अधिक गिरने से फूलिया के उपर से चारा आ है जिसके कारण अवागमन बन हो गया है तैसिल में कई गाओं में बारिश के करण गरों में बुच गया है और महले में पानी ही पानी चारो तरफ और देखा जा सकता है बढ़ नगर से नितिन पंडिया की रिपोर आज के खबरों में बस इतना ही बने रहे हमारे साथ खबर 9 में